हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel pregnancy tips with Priya में। आज मैं आपको बताने वाली हूं कि Delivery Room में आपके साथ में क्या-क्या होता है। बहुत सारी लेडीजें ऐसी होती हैं जो Delivery Room में जाने से ही डरती हैं। उन्हें डर लगता है इस बात का कि क्या होगा, कैसे होगा, कितना दर्द होगा और डॉक्टर आखिरकार क्या करेंगे। तो ये सारी बातें इसी वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ, तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लास्ट में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Delivery Room में हम कब जाते हैं? जब हमारा वाटर बैग जो होता है वो लीकेज हो जाता है। ये नाइन मंथ में होता है या थर्टी सिक्स वीक के बाद में ही होता है। और कभी-कभी पेट या कमर में दर्द होने की वजह से भी हमें Delivery Room में शिफ्ट किया जाता है या फिर हम हॉस्पिटल जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपकी Delivery थर्टी सिक्स वीक से पहले हो रही है, क्योंकि कई सारी ऐसी कॉम्प्लिकेशन आ जाती हैं या फिर प्रॉब्लम हो जाती है कि थर्टी सिक्स वीक से पहले ही Delivery करवानी पड़ती है, तो वो टाइम ऐसा होता है कि बच्चा प्री मैच्योर होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है बच्चे को और माँ को, दोनों को ही। लेकिन इसमें आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि साइंस इतनी आगे जा चुकी है कि वो आपको और आपके बच्चे को सेफ रखेंगे। Delivery Room में जाते ही सेकेंड चीज़ क्या होती है, आपके बच्चेदानी का मुंह खुला है या नहीं, ये चेक करते हैं डॉक्टर। अगर आपके सर्विक्स का मुंह दस सेंटीमीटर तक खुल गया है तो आपकी तुरंत Delivery करवा दी जाती है। लेकिन अगर नहीं खुला है तब डॉक्टर आपको मेडिसिन्स देते हैं। अगर उससे भी आपके बच्चेदानी का मुंह नहीं खुलता है तो इंजेक्शन्स भी देते हैं, लेकिन एक या दो इंजेक्शन ही देते हैं। अब ये डॉक्टर पर डिपेंड करता है कि वो आपको मेडिसिन्स दे के दर्द लाने की कोशिश करेंगे या फिर इंजेक्शन्स के जरिए। इसके बाद आपकी Delivery कराई जाती है। Delivery कराने में आपको क्या करना होता है, पुश करना होता है बच्चे को। अब पुश कैसे किया जाता है इसका अगर आपको जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि पुश करने का सही तरीका क्या होता है। अब जब आप बच्चे को पुश करेंगी तो जब बच्चे का थोड़ा सा सर बाहर आएगा उस टाइम पर डॉक्टर थोड़ा सा उस जगह पर कट लगा देते हैं, बच्चे के सर पे नहीं, आपकी वजाइना में कट लगाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये कट लगाने से पहले डॉक्टर आपसे पूछेंगे नहीं और हर एक को लगाते भी नहीं है, ये सिचुएशन के अनुसार ही कट लगाते हैं। फ्रेंड्स, अब आप ये सोच रहे होंगे कि कट लगाने से आपको और ज़्यादा दर्द होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी उस दर्द के आगे ये दर्द तो समझ में ही नहीं आता है बिल्कुल कि हमें कट भी लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अब आप सोचेंगे कि आखिर कट लगाते क्यों हैं। फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हर एक को कट लगाया ही जाए।
बच्चा आसानी से बाहर निकल आता है तो कट नहीं लगाने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अगर बच्चा फंस रहा है और बाहर नहीं आ पा रहा है आसानी से तो उस जगह पे कट लगा के बच्चे को आसानी से बाहर निकाला जाता है। और फ्रेंड्स, कट लगाने से पहले डॉक्टर्स हमसे इसलिए भी नहीं पूछते हैं क्योंकि अगर डॉक्टर्स हमसे पूछेंगे कि क्या मैं आपको कट लगा दूं तो हम अपने आप से नहीं बता पाएंगे ना उनको कि हाँ कट लगा दीजिए, हमें लगेगा कि दर्द होगा या और कोई दिक्कत ना आ जाए, इसलिए डॉक्टर्स कई बार नहीं पूछते हैं और वो अपनी सुविधा के अनुसार अगर उनको दिख रहा होता है कि हाँ कट लगाना ज़रूरी है, बच्चा फंस रहा है, बच्चे को निकलने में प्रॉब्लम हो रही है, तो वो अपने आप ही ये काम कर देते हैं। और बच्चे को सेफली बाहर निकालने के बाद में वहाँ पर टाँके लगा दिए जाते हैं। अब टाँके भी कट के अकॉर्डिंग ही लगते हैं, किसी को एक दो टाँके लगते हैं तो किसी को तीन चार भी लगते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो टाँके लगते हैं ये बहुत ईज़िली ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन इनको ठीक करने के लिए और क्या-क्या आप कर सकते हैं इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अगर इसी वीडियो में आपको काफ़ी सारी बातें बताने लगी तो फिर ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। और ये सारी बातें आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.